क्या हम आपको गांव में पुराने घर और पुराने ज़माने की चीज़ें ही दिखाते रहेंगे? ऐसा हरगिज़ नहीं है। हम आपको गांव में रहने वाले लोगों की तरक्की, गांव की तरक्की और गांव के लोगों का टैलेंट दिखाएंगे। तो आज इसी हवाले से आज हम मुलाकात करने वाले हैं एक गांव के बहुत ही टैलेंटेड आदमी से, जिसका नाम है मोहम्मद अहमद। अहमद भाई बहुत अच्छे शायर भी हैं। तो चलो चलते हैं अहमद भाई की तरफ और बाकी बातें उनसे मिलकर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, जैसा कि आप देख सकते हैं हम अहमद भाई के पास पहुंच चुके हैं। हमारे साथ अहमद भाई मौजूद हैं, हम इनसे अब बातचीत करेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम सर, अल्हम्दुलिल्लाह।
अहमद भाई, पहले तो आप हमें अपनी तालीम और थोड़ा अपने काम के मुतल्लिक बताएं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने इंट्रोडक्शन में बताया कि मेरा नाम मोहम्मद अहमद है, बीएस कंप्यूटर साइंस के इस लास्ट सेमेस्टर का इस टाइम मैं स्टूडेंट हूँ और मिल्लत कॉलेज अहमदपुर में मैं इस टाइम ज़ेर तालीम हूँ और मिल्लत कॉलेज की ब्रांच में ही एज़ एन एडमिन मैं काम कर रहा हूँ।
माशाल्लाह सर, बहुत अच्छी बात है, आप स्टडी भी कर रहे हैं और काम वगैरह भी कर रहे हैं, तो अच्छी बात है। तो सर आप, हमने सुना है कि आप शायरी जो है ना बहुत अच्छी करते हैं, इसके मतलब आप क्या कहेंगे?
जी सर, फर्स्ट ईयर से जब से पोइट्री पढ़नी शुरू की थी उर्दू में, जैसे कि इब्न इंशा की थोड़ा सा उर्दू पढ़ा और इसके बाद मैंने गालिब की थोड़ी सी उर्दू पढ़ी, तो तब से मेरे अंदर थोड़ा सा था कि लिखूँ और फिर लिखने की तरफ आया। अल्लाह पाक ने तरक्की भी दी और इतनी पोटेंशियल भी मिल गई कि लिखते रहूँगा। आज, आज अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी वीडियोज़ मेरी वायरल भी हो चुकी हैं और काफ़ी कुछ लिख भी चुका हूँ। बड़ा अच्छा फील होता है जब अपनी पुरानी पुरानी वीडियोज़ को देखते हैं।
माशाल्लाह सर, बहुत अच्छी बात है। तो सर आपको ये बचपन से शौक़ नहीं था, मतलब फ़र्स्ट ईयर से आके शुरू हुआ ये शौक़ आपको?
जी सर, फर्स्ट ईयर से बेसिकली ये जज्बात मेरे अंदर पैदा हुए थे।
माशाल्लाह सर, बहुत अच्छी बात है। अच्छा सर, हमने सुना था कि आप की कोई वीडियो क्लिप जो है ना वायरल हुई थी और कोई टीम वगैरह भी आई थी आपका इंटरव्यू करने, तो वो क्या किस्सा है, वो ज़रा हमें भी बताएं।
सर जैसा कि फ़र्स्ट ईयर में सॉरी, जब ये आज दो साल पहले नियर अबाउट ईद का एक चांद रात को मौलवियों ने चढ़ाया था, तो उस पर मैंने पहला अपना शेर लिखा था कि ਚੰਨ ਚੰਨ ਲੋਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ। तो बस वैसे ही मैंने अपने फेसबुक अकाउंट पे जब अपलोड किया तो अल्लाह की मेहरबानी से वो ज़रा वायरल हो गया। उसके बाद एक मैंने बेगम के टॉपिक पे लिखी जो भी ज़रा अच्छी वायरल हो गई। तो उसके बाद वो रोही न्यूज़ की एक नुमाइंदे इमरान अकबर भट्टी साहब अहमदपुर के हैं, तो उन्होंने राब्ता किया था, तब जाके मैंने उनको एक इंटरव्यू दिया था, तो जो माशाल्लाह से काफ़ी वायरल हुआ था। बस ये एक उनसे आज से पहले एक बार टीवी पे अल्हम्दुलिल्लाह आ चुका हूँ।
माशाल्लाह सर, बहुत अच्छी बात है। अच्छा अहमद भाई, आपने जैसे कहा है कि मेरी शायरी भी वायरल हुई और इंटरव्यू भी आपका हो चुका है, टीवी पर भी आप माशाल्लाह से आ चुके हैं, तो वो शायरी ज़रा हमें भी सुनाएं, क्या थी वो शायरी आपकी?
जैसा कि नियर अबाउट आज से दो मंथ दो साल पहले वो रात को मौलवी ने ऐलान कर दिया ये ਚੰਨ ਚੜ੍ਹ गया, तो बस उसी टाइम मैंने लिखा था कि ਚੰਨ ਚੰਨ ਲੋਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ।
अच्छा।
ਚੰਨ ਚੰਨ ਲੋਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ। ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਕਸਾਈਆਂ ਨੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕੱਟਾ ਢਾਹ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸੌਂ ਗਏ ਸੀ ਮਾਰ ਕੇ ਜੰਦਰੇ ਬੂਹਿਆਂ ਨੂੰ।
ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸੌਂ ਗਏ ਸੀ ਮਾਰ ਕੇ ਜੰਦਰੇ ਬੂਹਿਆਂ ਨੂੰ, ਇਤਕਾਫ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਆਪ ਹੀ ਉੱਠੇ ਆਕੇ ਫਿਰ ਜਗਾ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵੇਲੇ ਸੱਤਰ ਸੀ, ਰਾਤ ਪਈ ਤੇ ਸੌ।
वाह वाह।
ਦਿਨ ਦੇ ਵੇਲੇ ਸੱਤਰ ਸੀ, ਰਾਤ ਪਈ ਤੇ ਸੌ। ਚੰਨ ਦਾ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾਈਆਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਰੇਟ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਦਰਜ਼ੀ ਮੇਰਾ ਨੀਂਦ ਚੋਂ ਉੱਠਿਆ, ਦਰਜ਼ੀ ਮੇਰਾ ਨੀਂਦ ਚੋਂ ਉੱਠਿਆ, ਦਸ ਮਿੰਟ 'ਚ ਸੂਟ ਉਹਨੇ ਕੱਟਿਆ, ਪੌਂਚੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਪ ਲਾ ਕੇ ਸੂਟ ਦਾ ਬੇੜਾ ਬਹਾ ਦਿੱਤਾ।
वाह वाह, ज़बरदस्त सर,
ਚੰਨ ਚੰਨ ਲੋਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ।
माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त सर, बहुत ही इंटरेस्टिंग शायरी थी आपकी, तो हमें सुन के ना मतलब बहुत ही अच्छा फील हुआ। तो अच्छा, इसके अलावा और भी कोई शायर शेर है जो इस तरह का फ़नी हो? अच्छा सर, मैं आपसे एक बात और पूछना चाहता हूँ कि आपको ज़्यादातर फ़नी शायरी पसंद है या ये इश्क मोहब्बत वाली? ये जो आपने अभी सुनाई है ये मुझे फ़नी लगी, तो आप ज़्यादातर कौन सी शायरी पसंद करते हैं?
जी सर, बेसिकली मैं खुद भी एक मज़ाह पसंद बंदा हूँ, तो इसलिए मैं ज़रा funny poetry की तरफ ज़्यादा राग़िब होता हूँ।
सही, माशाल्लाह सर, अच्छी बात। चलो सर, एक और शेर सुना दें इसी फ़नी का।
बेगम के हवाले से मेरे बड़े अच्छे शादीशुदा दोस्त हैं, अक्सर कहते रहते हैं जी अहमद ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬੇਗਮ ਤੋਂ ਬੜੇ ਤੰਗ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਉਹਨੇ ਇੰਜ ਕਰਤਾ ਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨੇ ਇੰਜ ਕਰਤਾ। तो एक शेर ज़रा उनके नाम के। बेगम ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੱਜਣੋਂ, ਚੀਜ਼ ਤੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ। बेगम ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੱਜਣੋਂ, ਚੀਜ਼ ਤੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ, ਦਿਲ ਮੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ ਹੈ ਕਰਦੀ बेगम राज दुलारी। बेगम की क्या बातें बताऊं, बातें वो सुनाती है। बेगम की क्या बातें बताऊं, बातें वो सुनाती है, दिहाड़ी में छः घंटे का लेक्चर मुझे सुनाती है। घर पे बुला के सहेलियों को मुझे अजब नाच नचाती है, कभी समोसे कभी पकौड़े लख चीज़ां मंगवाती है। उससे अब है तंग जान मेरी बेचारी, बेगम ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੱਜਣੋਂ, ਚੀਜ਼ ਤੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ। और काम से अगर मैं ना कर दूं तो फंस जाती है जान, काम से अगर मैं ना कर दूं तो फंस जाती है जान, फिर तो बिस्ती होती है चाहे आए हों मेहमान।
वाह
अब तो ਗੱਲਾਂ सुन सुन के पक गए हैं कान, इधर सुनो इधर निकालो अच्छी ज़िंदगी का उन्वान। फिर भी बेगम की तारीफ़ों का है नगमा लब पे जारी, बेगम ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੱਜਣੋਂ, ਚੀਜ਼ ਤੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ।
वाह वाह सर, बहुत ही ज़बरदस्त सर। ये जो आपने पहले चंद वाली शायरी सुनाई है ना, ये उससे भी ज़्यादा मज़े की थी। बहुत ही अच्छा अच्छी शायरी है आपकी सर, बहुत ही अच्छा लिखते हैं। ये आपने खुद लिखी हुई है?
जी सर, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खुद लिखा है।
माशाल्लाह सर, बहुत अच्छा। सर आपकी ये जो बेगम वाली शायरी सुन के ना मुझे ऐसा फ़ील हुआ कि आपके अंदर बेगम के लिए काफ़ी जज्बात भरे पड़े हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे, आपकी शादी हो चुकी है?
नहीं सर, अभी शादी नहीं हुई।
अच्छा, अभी तक शादी भी नहीं हुई और माशाल्लाह से बेगम के लिए पहले ही इतनी फीलिंग्स हैं।
जी जी सर, होनी चाहिए।
अच्छा, आपको दोस्तों को देख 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 कर ना मतलब उनकी जैसे लाइफ तंग है अपनी बेगमात से, तो आप उनकी फीलिंग महसूस करते हैं, ऐसे ही है?
जी सर, ऐसा ही है।
अच्छा, तो सर आप की आपकी अभी शादी भी नहीं हुई, तो अक्सर एक ना एक दिन आपकी शादी होनी है, तो इंशाअल्लाह मैं दुआ करता हूँ अल्लाह से आपकी जल्द शादी हो। तो आप अपने लिए कैसी बेगम एक्सपेक्ट करते हैं, उसमें कौन कौन सी खासियत होनी चाहिए?
खासियत ये होनी चाहिए कि कुड़ी हो बस।
<laughs> जैसी मर्ज़ी हो, लूली लंगड़ी कानी जैसी मर्ज़ी दे दें, बस लड़की हो।
अल्लाह पाक नेक और सालेह बीवी अता फरमाए।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह सर, ये बात आपने बहुत अच्छी कही है। तो हम भी दुआ करेंगे अल्लाह आपको जल्द एक नेक और अच्छी बीवी आपको दे इंशाअल्लाह। अच्छा सर, आपने हमें दो शेर सुनाए, माशाअल्लाह दोनों ही बहुत इंटरेस्टिंग और मज़े के शेर थे। इसके अलावा और भी कोई है आपके पास शेर जो इन दोनों से ज़्यादा हटके और ज़्यादा मज़े का हो? है शेर कोई और सुनाए हमें?
जी बिल्कुल सर, जब बंदे को नया नया या ताज़ा ताज़ा प्यार का खुमार चढ़ता ना, उसे हर पासे अपनी ही बंदी नज़र आती है। तो उनके लिए जिनको ताज़ा ताज़ा इश्क हुआ है उनके नाम एक छोटा सा शेर है।
ज़बरदस्त, सुनाए। अर्ज़।
ਹਰੇ ਭਰੇ ਖੇਤ ਵਿੱਚ ਟਿੱਬਿਆਂ ਦੀ ਰੇਤ ਵਿੱਚ, ਹਰੇ ਭਰੇ ਖੇਤ ਵਿੱਚ ਟਿੱਬਿਆਂ ਦੀ ਰੇਤ ਵਿੱਚ, ਹਨੇਰਿਆਂ ਦੇ ਘੁੱਪ ਵਿੱਚ, ਛਾਂ ਵਿੱਚ ਧੁੱਪ ਵਿੱਚ, ਪੱਠਿਆਂ ਤੇ ਤੂੜੀ ਵਿੱਚ, ਮੱਝਾਂ ਵਾਲੀ ਰੂੜੀ ਵਿੱਚ, ਮੈਨੂੰ ਬਸ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਨੀ ਏ।
ज़बरदस्त।
ਪੋਹ ਦੀ ਠੰਡੀ ਰਾਤ ਵਿੱਚ, ਪੋਹ ਦੀ ਠੰਡੀ ਰਾਤ ਵਿੱਚ, ਮੌਸਮ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਵਿੱਚ, ਹਿਜਰਾਂ ਦੇ ਲੇਖ ਵਿੱਚ, ਆਰਿਫ਼ ਲੋਹਾਰ ਦੀ ਹੇਕ ਵਿੱਚ, ਹਿਜਰਾਂ ਦੇ ਲੇਖ ਵਿੱਚ, ਮਿਸਤਰੀ ਦੀ ਮੇਖ ਵਿੱਚ, ਮੈਨੂੰ ਬਸ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਨੀ ਏ।
ज़बरदस्त।
ਮੁਸ਼ੱਰਫ ਜ਼ਿਆ ਤੇ ਭੁੱਟੋ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨਿਆਂ 'ਚ, ਮੁਸ਼ੱਰਫ ਜ਼ਿਆ ਤੇ ਭੁੱਟੋ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨਿਆਂ 'ਚ, ਸਿਰਾਜ ਦੇ ਕੁੜਮਾਂ 'ਚ, ਮੌਲਾਨਾ ਦੇ ਨਾਨਿਆਂ 'ਚ, ਖਾਨ ਦੇ ਜਲਸਿਆਂ 'ਚ, ਮੀਆਂ ਦੇ ਤਰਾਨਿਆਂ 'ਚ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਫਲਾਣਿਆਂ 'ਚ, ਮੈਨੂੰ ਬਸ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਨੀ ਏ। ਤੇ ਚੀਨ ਦੀ ਕੰਧ ਤੋਂ ਹਿਮਾਲਿਆ ਦੀ ਉਚਾਈ ਵਿੱਚ, ਚੀਨ ਦੀ ਕੰਧ ਤੋਂ ਹਿਮਾਲਿਆ ਦੀ ਉਚਾਈ ਵਿੱਚ, ਗੰਗਾ ਤੇ ਜਮਨਾ ਨਾਲੇ ਸਿੰਧ ਦੀ ਲੰਬਾਈ ਵਿੱਚ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਹਨੇਰੀ ਵਿੱਚ, ਲੱਥਦੇ ਤੂਫਾਨ ਵਿੱਚ, ਲਾਇਲਪੁਰ ਦੀ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ, ਗੋਭੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ, ਮੈਨੂੰ ਬਸ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ।
ऊंचाई तू। ज़बरदस्त। हाय हाय हाय, ज़बरदस्त ज़बरदस्त सर। सर इतना लंबा शेर अब लिखते कैसे हैं और याद आपको कैसे हो गया यार? सर बहुत ही हर जो आप सेंटेंस बोलते हैं ना उसमें एक अलग ही स्ट्रेटजी और दूसरे से बढ़कर होता है। तो ये आप इसका रिमिक्स वगैरह कैसे करते हैं? ये सर मतलब लाइनें एक दूसरे साथ मिल रही हैं तो और इतना लंबा कैसे लिख लिया आपने?
सर अगर आप में से कोई बंदा लिखने की तरफ मुतवज्जह होना चाहता है तो उनके लिए छोटा सा एक एडवाइस है मेरी कि आपने जब भी कुछ ना कुछ लिखना है, अपनी तरफ से लिखना है, तो कोशिश करें कि फ़जर से एक आधा घंटा पहले उठ जाएं। उस टाइम आपका माइंड बिल्कुल रिलैक्स होता है, उस टाइम आप कुछ भी लिखना चाहें बहुत अच्छा सा लिख सकते हैं। जो भी मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ ये सारा मैंने फ़जर से पहले उठ के लिखा है।
माशाअल्लाह बहुत ज़बरदस्त सर, आप फजर से पहले उठते हैं माशाअल्लाह, नमाज़ भी पढ़ते होंगे, तो बिल्कुल ये अल्लाह ताला की बरक़ात भी है कि आपका ज़हन माइंड जो है इतना फ्रेश रहता है और इतना अच्छा आप लिखते हैं। तो सर इसके अलावा कोई और पोइट्री भी है जो आप हमें पेश करेंगे?
जी सर, एक छोटी सी पोइट्री है कि एक लड़के ने अपनी महबूबा से इश्क का इजहार किया तो लेकिन लड़की उसे ठुकरा के चली गई।
वाह ज़बरदस्त, ये मुझे ज़्यादा मज़े की लग रही है।
कोई कोई साल कोई साल डेढ़ के अरसे के बाद जब वो वापस आके उसने दोबारा इश्क का इजहार किया तो लड़का बड़ा हैरान होकर कहता है, उसकी क्या फीलिंग्स है वो बस आपके सामने पेश करता हूँ।
अच्छा चलो बताएं, ये सुनाएं। ज़बरदस्त।
लड़का कहता है, हो गया तुम्हें मुझसे प्यार, खैर तो है।
आहा हा, ज़बरदस्त।
हो गया तुम्हें मुझसे प्यार, खैर तो है, कर दिया तुमने इकरार, खैर तो है। बरसों पहले तेरे आंगन में एक बीज गिराया था, बरसों पहले तेरे आंगन में एक बीज गिराया था, होने दिया तुमने वो फूल तैयार, खैर तो है। और तुम तो कहते थे कि पुरानी है तुम्हारी कुटिया, तुम तो कहते थे पुरानी है तुम्हारी कुटिया, आज कैसे आना हुआ मेरी सरकार, खैर तो है।
ज़बरदस्त।
लफ्ज़ों के निश्तर होते थे जहाँ आज प्यारी बातें हैं, लफ्ज़ों के निश्तर होते थे जहाँ आज प्यारी बातें हैं, आ गई पतझड़ में बहार, खैर तो है। और दिल नातवां न सह सका इतनी बेयकीनियाँ, दिल नातवां न सह सका इतनी बेयकीनियाँ, लिख डाले अहमद ने कुछ अशार, खैर तो है। हो गया तुम्हें मुझसे प्यार, खैर तो है।
माशाल्लाह सर, बहुत ज़बरदस्त सर, आपके शेर हमने सुने, माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा और बहुत ही प्यारी शायरी थी। तो ये थी जी हमारी मोहम्मद अहमद भाई के साथ मुलाकात, जो कि बहुत ही अच्छी रही। अहमद भाई बहुत अच्छे शायर हैं। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आने वाले वक्त में एक बहुत अच्छे शायर होंगे। अगर ऐसे ही लिखते रहे और बोलते रहे, आपका सर बोलने का जो अंदाज़ है वो भी बड़ा मज़े का है, हमें बहुत पसंद है। सर आपके साथ जो मुलाकात हमने की है सर, आज बहुत ही हमें खुशी हुई। तो thank you sir, आपने हमें टाइम दिया। तो हमारा पॉडकास्ट ख़त्म होने का भी वक्त हो रहा है, तो फिर चलते हैं हम। अल्लाह हाफिज़ अहमद भाई। ठीक है सर।